जिलंदर पच्छ मी विदा अंसबा हलके दी जिमनी चोन लई नाम जद गियां, आज तों शुरू हन पर हाले तक किसे भी सियासी पार्टी ने उमीदवार दे नाम दा एलान ही निकीता, आमादमी पार्टी लई ए सीट वकार दा स्वाल बन गई है, क्योंकि दोजार बाई द तों पहला जदो जिमनी चोन होई सी, ता शीतल अंगराल जड़े कांगरस छड़ के आमादमी पार्टी शामल होई सी, ओ जित्ते सन पर एद की लोगसवा चोना तों पहला ओ बीजेपी दे विच चलेगे, ते फेर सत्ता तेर ने अकाली दल चोले आके पवन कुमार टीन्न ते दा खेड़े आ, पर ओवी जितनी सके, तेहुन सत्ता तेर एथो केड़े उमीदवार ते दा खेड़ेगी, केड़े लीडर नों मेदान दे विच उतारेगी, एस अब तो वड़ा चैलेंच है, दूसरे पासे बीजेपी दे लई वी इसरदर्दी बणी होई है, क्योंकि एक पासे शीतलंगराल, दूसरे पासे सुशील कुमार रिंकू, दोना दे विचो बीजेपी एस जिमनी चोनली किसनों चुनेगी, एप बीजेपी दे लई चैलेंच है, शिरोमनी अकाली दलता वैसे भी अन्नी वड़ी हार तो बाद सिर नी चुक पारया, पर फिर भी पार शुरू होन गिया, जाहिर है कि अज पहले दिन कोई भी कैंडिडेट नामजदगी पर नहीं जाएगा, हो सकता है कोई अजाद उमीदवार पामे चला जावे, पर पार्टियां वालो कोई नहीं जाएगा क्योंकि कोई अन्नांसमेंट ही नी होई, पर एकी जून तक क्योंकि नामजदगियां परंदा आखरी दिन है, ते नामजदगियां वापस लें दी आखरी तरीक 26 जून रहेगी, इस तो बाद 10 जुलाई नो वोटना पैन गिया, ते 13 जुलाई नो नतीज़े आ जाणगे, आमादमी पार्टी वलों उमीदवारां दी दौड़ वेच म दे 9 स्पीकर दी चोन, 26 जून नो होवेगी, लोग सबा स्कत्रेत ने के है के स्पीकर दे आओदे लिए उमीदवारां दी हमायत वाले मते एक दन पहला यानके 25 जून नो दौपहरे 12 वजे तक जमा करवाए जा सकते ने, स्कत्रेत ने ने नेमा दी हवाले नाल के है के कोई वी मेंबर स्पीकर दे आओदे लिए खुद अपने नाम दी तजूईस नहीं रख सकता, मते लिए नोटिस दी किसे तीसरे मेंबर वलनों ताइद किती जाओगी, चोन लाण वाले उमीदवार वलनों ब्यान लगूगा के चोने जानते हो स्पीकर वज़ों सिवामा देन ल होवेगी, राष्ट्रपती द्रोब्धी मुरुमुस्ताई जूननों लोकसबाती रासबादी सांजी बैठक नों संबोधन करेंगे, सो इस दर में देखना काफी एहम रहेगा के पाईवाला दे विचों केडिया पार्टिया स्पीकर दा ओदा मंग दियाने, हालांके पहला देखना होगा के स्पीकर केडि पार्टि दा बनदा है